अलो फ्रेंड कैसे आप सब ओप अच्छे होंगे तो फ्रेंड आज इस वीडियो में शिखेंगे कि आप अपने PC को असंबल कैसे करें तो फ्रेंड आप देश रकते हैं मेरे पास सभी यहाँ पर PC का सभी पार्ट रखा हुआ है आप इन्हीं के जरी यह PC को असंबल करेंगे SMPS है यह फ्रेंड cabinet है और फ्रेंड यह डिस्क रखा हुआ है और फ्रेंड यह ODD है यानि CD ड्राइव तो फ्रेंड आप इन्हीं सभी पार्ट के जरीए अपने पिछी को असेंबल करेंगे साटा के बला फ्रेंड और आपके पास एक स्क्रीव होना चाहिए स्क्रीवड्रÁis और कुछ श्क्रीव रख्यों है नेट बोल्ट है यह तो चलिए फ्रेंड स्युरू करते हैं तो फ्रेंड सबसे पहले आप अपने मंद्रा बल्में राइम को स्मब्रक्रेंगे रेहर रेम एसम्बल करने के लिए फ्रेंड आप ये कट देख लें कि ये कट किदर की तरफ जाएगा ये फ्रेंड डीडियर टू रेम है तो आपको यहां पर देखना है कि कट किस तरफ है इस कट को मिला देना है और ऐसे इसको निचे थोड़ा प्रेस कर देना है ऐसे पर देखिए ये अपने आप सेट हो जाएगा इसी तरह दूसरा रेम करना आपको अब दिफ्रेंड देख रहे हैं आप ऐसे कट इस कट में डालना है आपको और इसको थोड़ा निचे दबा दिए ऐसे फ्रेंड इसके बाद फ्रेंड आप अपने SMPS को कैबिनेट में लगाएंगे इसको ऐसे लगाएंगे फ्रेंड आप देख सकते हैं इसको अप ऐसे लगाएंगे अब यहां पर आपको नेट बोल्ट खैस देना है प्रेंड SMPS को यहां पर असेंबल करने के बाद आप ODD को असेंबल करेंगे इसको आप ऐसे लगा दें आगे की तरफ से लगेगा फ्रेंड यह प्रेंड देख सकते हैं यहां पर मैंने इसको ODD को ऐसे लगा लिया है तो द्यान रहे कि ODD आगी तरफ ने जाएंगे यहां पर आपको ऐसे इसका से रखना है ना आगे जाए ना पीछे जाएंगे उसके बाद प्रेंड आप को यहां पर इसके बाद आप मदरबोर्ड को यहाँ पर एसेंबल करेंगे यहाँ पर इन सभी वायर को आप बार की तरफ ऐसे डाल दें इसके बाद आप देख सकते हैं इसको असेंबल करेंगे इसेंबल करने से पहले फ्रेंड आप त्यान रखे कि पहले आप पत्ति को लगाएं यह फ्रेंड मदरबोर्ड की पत्ति आती है इसी शेप की अलग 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 मदरबोर्ड में अलग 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 तरह की आती हैं तो आप मिला कर देख सकते हैं कि आपके मदरबोर्ड में कौ प्रेंड मदर बोर्ड सेट हो गया है अब यहां पर स्कुरूखास के गोडिये करेंफ भाल करा अब को यहां पर अपना ऑल डिस्क और एसेटी लगाना है प्रेंड यहां पर इसके नि निचे लगेगा प्रेंड आपको पाफिक वालडिस्क है उसका जो यह अजिक्ट वाला इस्सा है साट्टा पोर्ट और पावर का पोर्ट इसको प्रेंड आप इस तरह रखेंगे मदरबूर की तरह अंदर की तरह नहीं लगेगा ये तो फिरह आप देख सकते हैं मैंने आर डिक्ट के अंदर को कर लिया है स्क्रूज को खेच दिया है उसके बाद आप एसस्टी को लगाएंगे एसस्टी को फ्रेंड आप ऐसे लगाना है जो शिरा है इसका साटा पॉर्ट वाला यह आपको इस्तरफ करना है ऐसे विम्यां तो देख सकते हैं और आप मैंने इस स्टरफ परेंड और यह यह इस्तरफ है किसी दणा लेगा फ्रेंड आपको साटा केब्ल को लगाना है आट डिस को और मदर बोर्ड को अटेच करना आपसमें और SSD को भी हर्डिस के एटेच करना है तो अटेच करने के लिए फ्रेंड आप साटा केबल का यूज करेंगे ये जो कटका निसान है फ्रेंड ये आप सही से मिलाकर ही डालें तो फ्रेंड मैं इसको लगा लेता हूँ आप यह देखके फ्रेंड उसके बाद फ्रेंड आपको यहाँ पर साटा पोर्ट दीख रहा होगा फ्रेंड मदर बोर्ड में किसी मदर बोर्ड में चार आते हैं किसी में दो आते हैं किसी में तीन आते हैं यह जो है यह साटा मैं इसमें अपनि सटा को लगा दिया कि अम में देखे 151 अब और इसको ऐसे लगाना फरेंड आप देखे सकरेंड़ आप रहे टाट है चौछ क्छेंगे अब देखेंगे आं Е पेंट में आपको लगाना है है अपने आपको अर्डिस्क को भी इसी तरह करक्स करना है इसको लगा देना फ्रेंट आप इसी तरह है कि देखकते फ्रेंट आप आप अर्डिस्का और असेटिका दोनों शाल्टा केबल लग चुका है देशकते हैं SSD के अंदर भी और R-Disc के अंदर भी है फ्रेंट अब R-Disc के अंदर और SSD के अंदर आपको power देना है तो power cable कौन सा सूज करेंगे फ्रेंद आप फ्रेंड power cable यह होता है यह देश सकते हैं यह power cable है इसको आप एक SSD में लगाएंगे और एक आरडिस्क में लगाएंगे तो फ्रेंड मैंने इनके अंदर जोएंट किया हुआ है एक आरडिस्क का और एक एसेश्टी का एक वायर से यह कनेक्ट राता है फ्रेंड आप यह आप बार से ले सकते हैं किसी दुकान से को मैंनिये अलग से लगाया हुआ है क्योंकि फ्रेंड असंप के साथ दो ही वायर आते हैं पाउर के और हमको लगाना फ्रेंड एक odo dp चलाना है और ऐसेश्टी भी भी कट फाएगा फ्रेंड ये लग चुका है अब आपको अश्च्टी में लगाना है से ही कट देखकर देख सकते हैं तो फ्रेंड श्क्राइब बार है मजर बोड को पाउर देने की तो फ्रेंड ये होता है है CPU के लिए जो CPU है फ्रेंड उसके लिए पावर बता है फ्रेंड यह 12 वोल्ट और फ्रेंड ब्लैक है माइनस वोल्ट माइनस का और पिन 80 आप यहां पर इसे साथ ही दिया मिलेगा इस देशकते हैं यह इसका 80 है इसमें आपको यह वाला के बल लगाना है इसको बहुते हैं इसका लोक है तो आप लोक की दिरुए लोक को लगाएंगे इसको आप लोक की दिरुए इसको खैस डे तो देखे फ्रेंड यह नहीं निकलेगा, निकालने के लिए आप इसको दबाना पड़ेगा, 24 पिन, ये टेक्स केबल लगाना है, तो फ्रेंड आप इसको भी लोक देख करें लगाएंगे, ये इसका लोक है, ऐसे फ्रेंड इसको इसके दबा देना है, तो फ्रेंड ये लग चुका है, ये फ्रेंड बार ही है, इसके बल की, तो फ्रेंड इसी में पावर के बल दिया हुआ है, दोनों का, तो आप इसको लगाएंगे, सबसे पहले अपने ODD में, फ्रेंड ये ODD के लिए बचाया हुआ है मैंने, उसके बाद फ्रेंड आपका बचा है, यूसबी केबल, यूसबी केबल, तो फ्रेंड यूसबी केबल को आप यहाँ पर सेंबल देखकर ही, आप लगाएंगे, कि ये देशकते हैं, ये दो पोर् टूटा हुआ मिलेगा, याद निकी मिलेगा ही नहीं, आपको इसके अंदर एक तो तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो नो पिन मिलेगा, फ्रेंड एक पिन इपको नहीं मिलेगा, तो फ्रेंड आप इसको देखकर ही लगाएं, कि इस्तरफ से यहाँ पर पिन नहीं है यहाँ पर इस तरफ से पिन नहीं है तो मैं इसको भी इस तरफ से लगाऊँगा, जिस तरफ पिन नहीं है, तो फ्रेंड आप इसको इस तरफ ऐसे लगा ले, जा तो फ्रेंड इसके अंदर यूएस्बी लिखा हुआ होगा, या फिर आप कट देखकर ही पैशान सकते हैं, तो इसको लगाने के बाद आप ओडियो केबल को लगाएंगे इसके अंदर मुझे लग रहा है इसके लग रहा है इसके अंदर देख सकते हैं आप ये भी दूसरी तरफ इसमें पिन नहीं है तो इसी में लगा इसके साइड में आप देख सकते हैं कि कुछ लिखा हुआ है ओडियो तो फ्रेंड ये ओडियो के पल इसी में लगेगा इसको आप ऐसे लगा लिए फ्रेंट्स अच्छे उसके बाद बार याती है फ्रेंड फ्रेंट फ्रेंट फेनल की तो फ्रेंट फेनल कैसे लगाना है फ्रेंड आपको यह देख सकते हैं आप यह आर्डिस्क अलीडी का है फ्रेंड्स यह रिसेट स्वीच है फ्रेंड्स यह प पावर अलीडी का है वो पावर माइनिस का है आप देख सकते हैं तो इसको कैसे लगाना फ्रेंड आप देख सकते हैं फ्रेंड आपके मदरबोर्ड के इसाब से आपका फ्रेंट पैनल आता है आप वहाँ पर मदरबोर्ड का नाम टाइप करके भी गूगल से डाउलोड कर सकते हैं फ्रेंट पैनल तो फ्रेंड इसको कैसे लगाएंगे इसका फ्रेंट पैनल यहाँ पर दिया हुआ है आप देख सकते हैं यह रंग ब्रिंगा है फ्रेंट्स इस तरफ लगेगा रिशेट स्विच का जो केबल इस तरफ लगेगा फ्रेंट पावर स्विच इस तरफ लगेगा फ्रेंट और डिस्क लीडी का इस तरफ लगेगा फ्रेंट पावर लीडी का आपको चैक कर लेना है फ तो फ्रण मैं लगा कर देखा देता हूं आपको अगर देख सकते हैं रिशेट स्विच मैं इसको इस तरफ लगाऊंगा आप देख सकते हैं यह के बलग चुका है कि अब इसी के साथ में इस तरफ आपको और डिस्क लिडि लगाना है प्रण आप देख सकते हैं यह आडिस्क लिडि है इसको आप इस तरफ लगाएं ऐसे ऐसे फ्रण यह पलस का निशान है इसको आप इस तरफ लखेंगे ऐसे ऐसे लगाएं फ्रेंड आप यह जो नंबरिंग होते हैं यह आप इसको इसी तरफ रखना है तो अर्टिस्ट लीडी को लगाना है इधर कोने में इधर मैं आपको दिखा नहीं सकता क्योंकि जगह ऐसी है आपको बीट बाली जगह ऐसी कैमरा वाँ पर नहीं जा सकता तो देखिए मैंने लीडी को भी लगा लिया है उसके बाद प्रेंड आप पावर लीडी को लगाएंगे यह देख सकते हैं प्लस का इस तरफ रखेंगे प्रेंट और माइनस का इस तरफ रखेंगे यह फ्रेंड आपको ऐसे लगाना है अब देख सकते हैं फ्रेंड पावर लीडी का वायर भी लग चुका है अब आपको लगाना है प्लस को इसको फ्रेंड आप ऐसे लगाएंगे इसको फ्रेंड आप कैसे भी लग सकते हैं बट आप अच्छा है कि ऐसे लगाएं जो नंबरिंग होते हैं वह आ प्रफ ही रखें तो प्रण आप लगाएंगे तो प्रण ये भी लग चुका है देखिए देख सकते हैं ये PC पूरा सेंबल हो चुका है अब ये चलने के लिए तयार है है अब इसको अन करके देखाता हूं तो फ्राblack मैंने इसके अन्दर सबीकिया लगा लिएं आम मैं इसके करता हूं पार अभूर अगour त्र३र प्रेंडं पर उम्रेंगस है यहां पर राप स्क्रिन देख सुकेंगे, इदेखे फ्रेंट्स, जैपराउनिक्स आलवेज अहीड, इदेखे फ्रेंट्स, जो PC है, वो चल चुका है, तो फ्रेंट्स, वीडियो कैसा लगा, कॉमेट करके जरूर बताईए, लाइक, शेयर, सेस्क्राइब कीजिए, इसी के साथ जाएंगे.